Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे 13 जुलाई के Important Current Affairs। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो भी लोग इस चैनल पे पहली बार हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। और डेली बेसिस पे 3 से 4 हज़ार लोग हमारे लेक्चर्स को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगता है ये सब चीज़ें देख के। और आप लोगों के प्यार की वजह से हम लोग बहुत जल्द 1,37,000 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। तो इसी तरीके से प्यार देते रहें, अगर हम लोग मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग जो प्यार देते हैं हमारे लिए वही सब कुछ है। और बहुत जल्द आप लोगों को बता दूं, जो जे एंड के से हमारे साथ स्टूडेंट जुड़े हैं, आप लोगों के लिए एक मैं सीरीज़ लेके आऊँगा जिसमें मैं जनवरी से लेके मई के करंट अफेयर्स या जून के करंट अफेयर्स सारे एक ही वीडियो में, सिंगल वीडियो में सारे कवर कर दूंगा। वो आपके हर एक एग्जाम में हेल्प करेंगे। तो वो बहुत जल्द वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, मैं उस पर काम कर रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स को। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया का पहला प्राइवेट एलएनजी प्लांट जो है वो इनॉग्रेट किया गया है। सबसे पहली चीज़ याद रखना है कहाँ पे किया है, तो वो किया गया है नागपुर में। यहाँ से आपको आइडिया लग गया होगा कि नितिन गडकरी जी ने इसको क्यों इनॉग्रेट किया है, क्योंकि नितिन गडकरी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी नागपुर है। एलएनजी है, यहाँ पे फुल फॉर्म भी याद रखिए करिए क्योंकि कई बार साइंस सेक्शन में पूछ लिया जाता है लिक्विफाइड नेचुरल गैस। तो इनका पहला एक जो इंडिया का पहला प्राइवेट एलएनजी प्लांट है, अब ये वर्ड भी देखिएगा, पहला प्राइवेट प्लांट है जिसको सेटअप किसने किया है, तो ये किया गया है बैद्यनाथ आयुर्वेदिक ग्रुप ने। तो ये नाम भी आपको याद रखना है, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि इंडिया का पहला एलपीजी प्राइवेट एलएनजी प्लांट जो है वो किसने सेटअप किया है, ये किया गया है बैद्यनाथ आयुर्वेदिक ग्रुप ने। कहाँ किया है, दूसरा पॉइंट, वो किया गया है नागपुर में। इनॉग्रेट किसने किया है, नितिन गडकरी ने। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी नागपुर है, पहली चीज तो ये। इसी के साथ साथ अभी आज की डेट में ये हमारे रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे मिनिस्टर्स भी हैं, तो इनका आपको याद रखनी है चीज़ें। तो पहला पॉइंट तो आपके लिए ये था। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। ICCR to the first for the first time to set up Bangabandhu chair at which university. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, इसमें काफ़ी सारा स्टैटिक पार्ट है जो आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। आईसीसीआर क्या है, तो आईसीसीआर है Indian Council for Cultural Relations. तो इन्होंने कहा है बांग बांगाबंधु चेयर जो है कौन सी यूनिवर्सिटी में लगाई जाएगी, तो वो है दिल्ली यूनिवर्सिटी में। अब ये बांगाबंधु बेसिकली हैं क्या, तो इनका पूरा नाम है बांगाबंधु शेख मुजीबुर रहमान। तो अब आप लोगों को यहाँ से थोड़ा सा स्ट्राइक हो गया होगा, इन्हें ही फादर ऑफ बांग्लादेश भी कहा जाता है। जब पाकिस्तान दो हिस्सों में डिवाइडेड था, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान, तो जो लोग उर्दू बोलते थे उन्हें थोड़ी प्रेफरेंस मिलती थी एज कंपेयर टू दो जिन जो लोग बांग्ला बोलते थे। तो इन्होंने ही ये सारी मुहिम शुरू करवाई थी कि इन्हें एक अलग कंट्री चाहिए। तो इनके नाम पे ही आप लोगों को बता दूं, ये जो है बांगबंधु चेयर, इन्हें फादर ऑफ बांग्लादेश भी कहा जाता है। स्टैटिक जीके के फॉर्म में आपसे ये भी पूछा जा सकता है डायरेक्ट कि फादर ऑफ बांग्लादेश किसे कहा जाता है, ये कहा जाता है शेख मुजीबुर रहमान को। और एक और क्वेश्चन आपको बता दूं जो इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में जो यूनियन गवर्नमेंट हमारे यहाँ पे गांधी पीस पीस प्राइज देती है हर साल, तो गांधी पीस प्राइज 2020 का किसको दिया है, तो ये भी शेख मुजीबुर रहमान को दिया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के स्टैटिक फॉर्म में, शेख मुजीबुर रहमान मुजीबुर रहमान को ही ये दिया गया था। और इसी के साथ साथ एक और स्टैटिक पॉइंट आपको बता दूं, बांग्लादेश को आपको पता है 71 में ये देश अलग बना था, तो 2020-21 का इन्होंने जो है किसके नाम पे रखा है, 2020-21 को ये मुजीब ईयर के नाम से भी मना रहे हैं। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, स्टैटिक जीके के फॉर्म में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आईसीसीआर ने जो चेयर बनाई लगाई है बांगाबंधु चेयर, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में लगाई गई है, इन्हें ही ऑनर करने के लिए फादर ऑफ बांग्लादेश भी इन्हें कहा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के ऊपर, कौन सी कंट्री ने अभी एक पैक्ट साइन किया है इंडियाज S J V N L. अब ये S J V N L है क्या, तो ये है सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड। तो कौन सी कंट्री है जिन्होंने सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड के साथ एक पैक्ट साइन किया है जिसके तहत 679 megawatt lower Arun electric hydel project बनाया जाएगा। तो ये अब आपको याद रखना है, ये बनाया गया है, साइन किया गया है नेपाल के साथ। नेपाल के साथ ही अभी हाल ही में इंडिया ने लेटर ऑफ एक्सचेंज जो है, जिसमें जो रेल के रूल्स थे 2004 के, उसको रिवाइज किया है, पहली चीज़। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये अगर आपसे पूछा जाए कौन से नंबर पे प्रोजेक्ट है, ये सेकंड प्रोजेक्ट है इंडिया का। इससे पहले जो फर्स्ट प्रोजेक्ट था वो भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, उसका नाम भी आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है direct. Arun three hydro power project किस कंट्री का है, तो ये आपको पूछा जा सकता है डायरेक्ट, तो ये भी आपको याद रखना है, नेपाल के साथ इंडिया कर रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, नेपाल के साथ किया जा रहा है। बात करते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए S J V N L का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो ये है आपका हिमाचल प्रदेश से, हिमाचल प्रदेश में है आपका आ, इसका हेड ऑफिस। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
Who among the following is all set to launch its geo imagery satellite GISAT-1 on 12 अगस्त 2021? तो कौन इसको लॉन्च कर रहा है? तो ये किया जा रहा है इसरो के द्वारा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसरो लॉन्च करेगा। अगर अब आपसे यहाँ पे पूछा जाए कि ये कौन सी टाइप की सैटेलाइट है, तो EOS को याद रखिएगा, एग्जाम में ये एक बार पूछा गया है कि EOS stand for, तो ये है आपकी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। तो ये किया जा रहा है, नाम याद रखना GISAT-1। कहाँ से किया गया है? श्री श्री हरिकोटा। आ, हरिकोटा कहाँ पे है ये जगह? ये है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश की कैपिटल्स कितनी है? तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल्स हैं तीन, आ, जिसमें एक आ जाती है आपकी कुरनूल, अमरावती और विशाखापट्टनम। जे एंड के की कितनी कैपिटल्स हैं? जे एंड की कैपिटल्स हैं दो, जम्मू और श्रीनगर। उत्तराखंड की कितनी कैपिटल्स हैं? तो उत्तराखंड की भी कैपिटल्स हैं आपकी दो, जिसमें एक आ जाती है गैरसैंण और एक आ जाती है आपकी देहरादून। ये हाल ही में बनाई गई हैं उत्तराखंड और आंध्र प्रदेश की, तो इनको आपको याद रखना है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के ऊपर। स्पोर्ट्स पे ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में आप लोगों की फॉल करेगा। रीजन क्या है? क्योंकि इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके JKSSB पूछता है, यही तरीके के क्वेश्चंस आपके SSC पूछता है, तो ये आपको याद रखना है। अभी हाल ही में UEFA का जो यूरोपियन फुटबॉल चैंपियनशिप है, सिक्सटीन्थ एडिशन हुआ है, किसने जीता है इसको, कौन सी कंट्री ने जीता है? तो ये जीता गया है इटली के द्वारा। पहली चीज जो आपको याद रखनी है डायरेक्ट। अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में क्या होता है, आजकल क्वेश्चन इस फॉर्म में नहीं पूछे जाते JKSSB में खास तौर पे, वहां पे पूछा जाएगा कि 2019 में कौन था चैंपियन या पिछले एडिशन का चैंपियन कौन था, वहां पे ये तरीके के पूछे जाते हैं और बच्चे कहते हैं कि पुराने करंट अफेयर पूछे गए हैं। तो आपको ये भी याद रखना है डिफेंडिंग चैंपियंस कौन थे, यानी कि पिछली बार किसने जीता था, तो वो जीता था पोर्चुगल ने। तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। इस साल जीता है इटली ने। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है, एग्जाम में कई बार पूछा जा सकता है UEFA जो है ये किसके रिलेटेड है, कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो ये भी पता होना चाहिए कि फुटबॉल में के रिलेटेड है। फाइनल कहाँ पे हुआ? लंदन में हुआ। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, विम्बलडन को लेके बहुत सारे लोगों को पता होगा, विम्बलडन का भी फाइनल हुआ है। आपसे डायरेक्ट हमेशा मेल का ज़्यादातर पूछा जाता है कि मेल किसने जीता है, जो मेल मेन सिंगल थे तो वो जीता है नोवाक जोकोविक ने, सर्बिया के प्लेयर हैं ये। और इसी के साथ इन्होंने अपना जो सबसे मैक्सिमम ग्रैंड स्लैम विनर है रॉजर फेडरर और रफाल नडाल, उनकी बराबरी कर दी है 20 ग्रैंड स्लैम अवार्ड जीत के। तो ये भी याद रखना। विमेन में कई बार पूछा जाता है विमेन किसने जीता है विम्बलडन का, तो वो जीता है एशले बार्टी ने। तो ये दो नाम आपको याद रखने हैं। ये ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर हैं और जोकोविक जो है वो सर्बिया के प्लेयर हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये दोनों टूर्नामेंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है स्पोर्ट्स के रिलेटेड। हमेशा फुटबॉल के लिए फीफा का सेकंड और थर्ड इसको हाईएस्ट पे रखा जाता है। कोपा अमेरिका टूर्नामेंट हुआ है, तो कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट 2021 का किसने जीता है? तो ये जीता गया है इस बार अर्जेंटीना के द्वारा। आप अर्जेंटीना के प्लेयर देख सकते हैं, मेसी यहाँ पे काफ़ी देर से कोशिश कर रहे थे इंटरनेशनल टूर्नामेंट जीतने की, तो इन्होंने जीता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपका ये भी बन सकता है कि 2022 का फीफा जो है वर्ल्ड कप वो कहाँ पे खेला जाएगा? 2022 का फीफा वर्ल्ड कप आपका खेला जाएगा कतार में, कतर में, ये कतर में खेला जाएगा। अब मेसी के रिलेटेड आपको बता दूं कि golden boot, golden ball, best player का अवार्ड इनके साथ साथ जो है वो नेमार को भी मिला है, मेसी को भी मिला है। और बेस्ट ये तीन अवार्ड गोल्डन सारे के सारे इस टूर्नामेंट के मेसी को मिले हैं। याद करने में आपको आसानी हो जाएगी। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। पद्म अवार्डी थे डॉक्टर पनैया पनैयामपल्ली कृष्णा कुट्टी जी, इनको पीके वॉरियर के नाम से भी जाना जाता था। इनका निधन हो गया है। ये किस फील्ड से बिलोंग करते हैं? ये आपको इस तरीके से क्वेश्चंस एग्जाम में आजकल बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ये जो थे ये आयुर्वेदा मेडिसिन पे इन्होंने काफ़ी काम किया है। तो आयुर्वेदा फिजिशियन थे ये बेसिकली। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है इनके रिलेटेड। पद्मश्री अवार्डी थे, पद्म भूषण अवार्ड भी इनको मिला हुआ मेडिसिन कैटेगरी में, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ये। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। अभी हाल ही में वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने बुक को रिलीज किया है जो रूरल इंडिया एंड एग्रीकल्चर के ऊपर है। तो उस बुक का नाम क्या है? तो उस बुक का नाम है पलेक्यू पट्टभिषणम। बुक्स एंड ऑथर पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसके ऑथर कौन है? इन, इसके ऑथर हैं फॉर्मर एमपी रह चुके हैं, पहले एमपी रह चुके हैं। नाम क्या है? तो नाम है यल्ला मंचिली शिवाजी, शिवाजी नाम है इनका। तो इनको आपको बस इतना याद रखना है, बुक को रिलीज किया और इनके जो ऑथर हैं उनका नाम आपको याद रखना है। इन्होंने एक और बुक को अभी जो है फर्स्ट कॉपी इनको मिली है जिसका नाम है टेरेस गार्डन मिडल थोटा। तो ये आपको इतना ज़्यादा डिटेल में याद नहीं करनी। अभी आप लोगों के लिए वापस से होमवर्क, क्योंकि मैंने पहले भी पूछा था, आप लोगों ने इसका आंसर नहीं दिया था। इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं एक, काफ़ी फेमस है कौशिक बासु जी, उन्होंने एक बुक लिखी है हाल ही में। आपको उनका नाम कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। मैंने पहले भी पूछा था, बच्चों ने लाइव चैट में लिखा था, बट कमेंट बॉक्स में उसका आंसर नहीं है। तो देखते हैं यहाँ पे आप लोग लिखते हैं नहीं। बात करते हैं next, national fish fish farmers day कब एनुअली ऑब्जर्व किया जाता है? तो ये एनुअली ऑब्जर्व किया जाता है 10 जुलाई को। किसकी याद में मनाया जाता है? तो दो साइंटिस्ट हैं उनकी याद में मनाया जाता है। एक है यहाँ पे के एच अली कुन्ही और दूसरे हैं डॉक्टर हीरा लाल चौधरी जी। इनका आपको नाम याद नहीं रखना है, आपको सिर्फ याद रखना है कि किस डेट को नेशनल फिश फार्मर्स डे मनाया जाता है। तो ये ट्वेंटी फिफ्थ फर्स्ट टाइम था जिसको सेलिब्रेट किया गया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, इस पे क्वेश्चन दो बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। IBPS में भी एक बार ये पूछा गया था। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ग्यारह जुलाई को, हर साल मनाया जाता है, तो ये याद रखिएगा। और इसी ओकेजन पे जो योगी आदित्यनाथ हैं, इन्होंने पॉपुलेशन पॉलिसी 2021 का को जो है वो भी लॉन्च किया है। पॉपुलेशन पॉलिसी यूपी की तरफ से 2021 की की गई है कि जिन भी फैमिलीज़ के दो से ज़्यादा जिनके घर में बच्चे हैं वो गवर्नमेंट जॉब्स या फिर आ, लोग गवर्नमेंट जॉब्स या गवर्नमेंट सब्सिडीज़ के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है। ये भी चीज़ें यूपी पॉपुलेशन पॉलिसी आई है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के दिन। अब मलाला डे मनाया जाता है किस दिन हर साल? ये मनाया जाता है आपका बारह जुलाई। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है, मलाला डे किसके नाम पे मनाया जाता है? तो ये आप नाम देख सकते हैं, मलाला यूसुफज़ई के नाम पे ये डे रखा गया है। ये पाकिस्तान की एक एक्टिविस्ट है जो फीमेल एजुकेशन या फिर youngest ever Nobel prize winner है। तो ये दोनों चीज़ें याद रखना अगर आपसे पूछा जाएगा, और ये पूछा गया है इनफैक्ट JKSSB के एग्जाम में भी कि यंगेस्ट नोबल प्राइज विनर कौन है, तो वो है मलाला यूसुफज़ई। तो हो सकता है अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाए कि मलाला डे कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपका हर साल बारह जुलाई को। बात करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, लास्ट है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जो जम्मू कश्मीर के एलजी हैं मनोज सिन्हा जी, इन्होंने अभी हाल ही में एक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है जिसके तहत जितने भी रेजिडेंट या टूरिस्ट हैं श्रीनगर के, उन लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो उनको मिल जाएंगी ई सर्विसेज। तो पहले तो आपको नाम याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, माई श्रीनगर इस ऐप का नाम है। ये मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट आपको पता है चल रहा है, ये भी उसी के तहत होगी। काफ़ी सारी ई सर्विसेज प्रोवाइड ऑफर की जाएंगी जिसमें काफ़ी सारे डिपार्टमेंट आ जाते हैं और टूरिज्म रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड दोनों में मिलेगी। चालीस सर्विसेज इसमें, चालीस से ज़्यादा सर्विसेज इसमें पाई जाएंगी ऐप में, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बीस श्रीनगर म्यूनसिपल सर्विसेज भी जिसमें इंक्लूडेड होंगी। आ, कोई भी अगर आ, किसी को प्रॉब्लम होती है, इमरजेंसी हेल्प हेल्पलाइन सर्विस यहाँ पर मिलेगी। तो ये ऐप अगर आप लोग टूरिस्ट हैं तो आप लोग डाउनलोड कर लें, अगर आप रेजिडेंट हैं तो भी आप लोग डाउनलोड कर लें, काफ़ी हेल्पफुल होगी। और याद रखने का तरीका सिर्फ यही है, आप लोगों को मैंने बताया है, हर एक ऐप को आप लोग जाएं गूगल प्ले स्टोर पर डाउनलोड कर लें। ये जो इनिशिएटिव लिया गया है इसके तहत कोशिश की जाएगी जो जम्मू कश्मीर की सिटीज़ हैं उनको जो सिटीजन्स की नीड्स हैं उनकी तरह मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बनाया जाए। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जम्मू कश्मीर के करंट अफेयर्स में। आपको एक बार फिर सारे बता देता हूँ। सुकून हेल्पलाइन शुरू की गई है यहाँ पे।
टोल फ्री नंबर होगा एक, सुकून हेल्पलाइन है, हौसला स्कीम की गई है वुमेन एंटरप्रेन्योर्स के लिए। ये मैं बार बार रिपीट करूंगा और ये बार बार आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगी चीज़ें। बैक टू विलेज प्रोग्राम है, बैक टू विलेज प्रोग्राम किया गया है किसके लिए? जो यूथ है, फिफ्टी थाउजेंड यूथ को स्किल डेवलपमेंट होगी। इसके साथ ही और किया गया था अभी हाल ही में जो ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए एक फेलोशिप प्रोग्राम को किया गया है, LG fellowship programme, sustainable development goal fellowship. उसी के साथ यहाँ पे किया गया है आ, अभी हाल ही में एक वेबसाइट को भी लॉन्च किया गया था। तो सारी चीज़ें मैं नहीं बताऊंगा। जो वेबसाइट को लॉन्च किया गया था इलेक्ट्रिक पावर डिपार्टमेंट के लिए, वो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख के बतानी है। ये होगा आपका आज का होमवर्क। तो ये थे आज के हमारे Important Current Affairs. बहुत जल्द मैं आप लोगों के लिए जो जे एंड के के स्पेसिफिकली करंट अफेयर्स की डिमांड कर रहे हैं बच्चे, आप लोगों के लिए लेके आऊँगा, जिसमें सारा कवर होगा और गारंटी मैं देता हूं कि एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में भी क्वेश्चन वहां से पूछा गया था, जो क्लास फोर के एग्जाम से उसमें भी पूछा गया था, और जो कश्मीरी माइग्रेंट के थे उसमें से भी वहां पे क्वेश्चंस आपको देखने को मिले थे, जो हमारी पुरानी सीरीज थी। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए करें वीडियो के एंड में। और जल्दी ही कल मैं आप लोगों के लिए जो हमारे जुलाई का टेस्ट का स्केड्यूल रहता है हर संडे का, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं। Bye bye, take care, all the best. पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें।